तो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competitive फंडा पर। दोस्तों, उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती 2021 से संबंधित एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है और अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी भी है, क्योंकि इसमें मैं आपको बताने वाला हूँ कि जो एग्ज़ाम डेट है वो एग्ज़ाम कब होने वाला है और एग्ज़ाम की डेट क्या रह सकती है। साथ ही साथ आपको बताऊंगा जो पाँच नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी उसमें अब पदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। तो ये बहुत ही बड़ी खुशखबरी है आप सभी के लिए कि पदों की संख्या बढ़ाई जा सकती है। कितने पदों की संख्या बढ़ाई जाएगी ये मैं आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। चलिए ये देख लेते हैं। ये अमर उजाला के लखनऊ प्रकाशन में आज ये न्यूज़ आई हुई है, इसमें आप पढ़ेंगे तो इसमें उन्होंने दिया है कि दरोगा भर्ती के लिए अक्टूबर के अंत में से जो है परीक्षाएं शुरू हो सकती हैं। साथ ही साथ इन्होंने बताया कि ये उप उत्तर प्रदेश पुलिस के उप निरीक्षक के 9,534 पदों पर भर्ती प्रक्रिया जो निकाली गई थी उसकी परीक्षा अक्टूबर के अंत में शुरू होगी और नवंबर के दूसरे सप्ताह तक चलेगी। यानी कि जो है एग्ज़ाम जो है आपका लगभग 20 से 22 दिन चलने वाला है। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रोन्नति बोर्ड की इसकी तैयारी कर रहा है और एक अधिकारी ने ये भी बताया कि इसका जो प्रक्रिया है वो दिसंबर तक पूरा करने का इरादा है। ठीक है, इसमें बताया गया है कि भर्ती के लिए मई और जून में आवेदन लिए गए थे, लगभग जो है साढ़े बारह लाख आवेदन किए गए हैं। इन अभ्यर्थियों के लिखित परीक्षा के लिए कम से कम 20 दिन का समय लगेगा और इसमें जो है अक्टूबर अंत से लेकर नवंबर मध्य तक परीक्षा कराने की तैयारी है। साथ ही साथ एक और इसमें बात बताई गई है कि वहीं जो डीजीपी मुख्यालय है, ठीक है, उन्होंने 850 और उप निरीक्षक भर्ती के लिए भी प्रस्ताव भेजा है। तो जैसे कि अभी आपने कल न्यूज़ देखी होगी, 25,000 कांस्टेबल भर्ती के लिए प्रस्ताव भेजा गया है डीजीपी मुख्यालय की तरफ से। साथ ही साथ उसमें आपको 8,050 जो है सब इंस्पेक्टर के पदों के लिए भी भर्ती प्रस्ताव भेजा गया है। अब देखना ये है कि शासन का इस पर निर्णय आना है कि जो आठ हज़ार सॉरी आठ सौ पचास पद हैं वो इस नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पदों में ऐड किए जाएंगे। यानी जो टोटल नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पद पहले भर्ती प्रक्रिया में थे तो 850 जो है इसमें ऐड किए जाएंगे या अलग से भर्ती निकाली जाएगी। तो संभवतः चांसेस ये हैं कि पदों की संख्या इसी भर्ती में बढ़ाई जाए, क्योंकि इलेक्शन आने वाला है तो आप सभी को पता है 9,534 पद थे, अगर 850 बढ़ाए जाते हैं तो ये जो है पदों की संख्या आपकी 10,300 के समथिंग हो जाएगी। तो ये सरकार के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि सरकार को यहाँ पर ये कहने को मिल जाएगा कि ज़्यादा से उन्होंने पदों की भर्ती निकाली और भी पदों की संख्या बढ़ाई। ये 850 पद कहाँ से आए, तो मैं आपको बता दूं 2016 की जो भर्ती हुई थी उसमें 3007 पदों के लिए भर्ती निकाली गई थी। ठीक है, 3007 पदों की भर्ती थी, जिसमें मैं आपको बता दूं उसमें जो नियुक्त जो अभ्यर्थी चयनित हुए थे वो चौबीस सौ छियासी अभ्यर्थी थे, ठीक है, चौबीस सौ छियासी अभ्यर्थी थे, लेकिन उसमें जो ट्रेनिंग करने गए थे वो लगभग इक्कीस सौ के समथिंग अभ्यर्थी थे। तो यहाँ पर जो गैप आता है, अगर आप तैंतीस सौ में से इक्कीस सौ कम करेंगे समथिंग जो अभ्यर्थी कम रहे थे, ठीक है, अभ्यर्थी थे जिन्होंने ट्रेनिंग नहीं की, यानी उन्होंने दरोगा की जो है ज्वाइन नहीं किया, तो इतने पद खाली हैं दरोगा भर्ती 2016 के। तो संभवतः ये 850 पद 2000 जो है 16 भर्ती के हैं और इनको भी इसमें ऐड करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। उम्मीद है कि अगर शासन की तरफ से निर्णय आता है कि इन पदों को इसी में बढ़ा दिया जाए तो संभवतः ये संख्या जो है आपकी 9534 से बढ़ के जो आपकी हो जाएगी वो दस हज़ार तीन सौ चौरासी पद हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपके लिए ये खुशखबरी है कि पदों की संख्या बढ़ जाएगी। दूसरा यहाँ पर जो है एग्ज़ाम की डेट की बात करें तो एग्ज़ाम की डेट के बारे में इन्होंने बताया हुआ है, साफ-साफ बताया कि अक्टूबर में एग्ज़ाम कराने की जो है प्रक्रिया शुरू हो गई है, यानी अक्टूबर में गवर्नमेंट चाहती है कि इसका एग्ज़ाम हो जाए, क्योंकि देखिए एग्ज़ाम अगर अक्टूबर में हो जाएगा तो नवंबर के तक आपका जो है, अगर नवंबर हाफ में अगर ये होगा तो दिसंबर के लास्ट तक इसका रिजल्ट भी घोषित हो सकता है। तो यही पूरी प्रक्रिया है कि चाहते हैं कि दिसंबर तक इसका रिजल्ट हो जाए, क्योंकि दिसंबर के बाद जो है आचार संहिता लग जाएगी, इलेक्शन में आप बिल्कुल भूल जाइए कि कोई भी प्रक्रिया होगी, ठीक है। अगर आपका एग्ज़ाम जो है अक्टूबर नवंबर में हो जाता है तो फिर ठीक है, अदरवाइज़ ये फिर बहुत लंबा जाएगा, और लंबा इन द सेंस मतलब 2022 मई जून के समथिंग आपका एग्ज़ाम जाने की संभावना है, क्योंकि आपका अभी अगर एग्ज़ाम हो जाता है तो। तो भर्ती बोर्ड यही चाह रहा है कि इलेक्शन से पहले इसका एग्ज़ाम कंडक्ट करा दिया जाए, क्योंकि अभी तक इस पर कोई भी ऐसा आ, आ, स्टे वगैरह नहीं है एग्ज़ाम पे, बिल्कुल क्लियर भर्ती चल रही है, तो अभी इसका एग्ज़ाम कराया जा सकता है। देखिए दरोगा की भर्ती है, संभवतः ये कह पाना कि बहुत जल्दी हो जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे चरण हैं। और भर्तियों का क्या होता है कि उनमें एग्ज़ाम होता है, रिजल्ट आता है और ज्वाइनिंग हो जाती है, लेकिन दरोगा की भर्ती में बहुत सारे स्टेप होते हैं, तो उन प्रक्रियाओं में बहुत सारा लंबा समय लग जाता है और इस दौरान बहुत सारी अगर कोई भी मिस्टेक हो जाती है भर्ती बोर्ड की तरफ से तो फिर कोर्ट केस और स्टे वगैरह ये सब चलता रहता है। इस तरह से पूरी प्रक्रिया जो है कम से कम चार से पाँच साल खींचती है। हालांकि ये भर्ती प्रक्रिया लंबी इसलिए जा सकती क्योंकि यहाँ पर जो वैकेंसी है बहुत ज़्यादा है। तो आप इस चीज़ को बिल्कुल ये मत सोचिए कि आपका प्रक्रिया जल्दी हो जाएगी, ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि हाँ एग्ज़ाम गवर्नमेंट जो है नवंबर में आपका करा सकती है। देखिए अक्टूबर के लास्ट में कह रहे हैं तो मान लिया नवंबर की स्टार्टिंग में अगर एग्ज़ाम हो भी जाता है तो यहाँ पर देखिए लगभग मुझे जहाँ तक लगता है बाईस शिफ्ट।
बाईस शिफ्ट चाहिए होंगी, यानी सॉरी बाईस शिफ्ट नहीं, बाईस दिन आपको इनको एग्ज़ाम कराने में लगेगा। क्योंकि अगर बता दूं 2016 की जो भर्ती थी उसमें साढ़े छः लाख अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था और साढ़े छः लाख का जो एग्ज़ाम हुए थे वो ग्यारह दिन चले थे, हर दिन तीन शिफ्ट थी। तो आप ये समझिए तैंतीस शिफ्ट हो गई आपकी, तो तीन शिफ्ट के हिसाब से तैंतीस शिफ्ट में पेपर हुए थे। अब यहाँ पर आवेदन जो है साढ़े बारह लाख यानी तेरह लाख के समथिंग है, यानी जस्ट डबल है। डबल के तो अगर हम बात करें तो लगभग बाईस शिफ्ट बनेंगे, सॉरी बाईस दिन तक पेपर चलने वाला है। अगर तीन शिफ्ट में होगा तो आप समझ लीजिए आपका छियासठ शिफ्ट रहेंगी, यानी छियासठ पेपर बनेंगे। और इसको इतना बड़ा एग्ज़ाम होगा, यूपी में अभी तक जो है सबसे बड़ा एग्ज़ाम होगा जो इतने दिनों तक चलने वाला है। दूसरा, अभी तक उत्तर प्रदेश के अंदर कभी ऑनलाइन एग्ज़ाम सिर्फ 2016 की एकमात्र ऐसी वैकेंसी थी दरोगा की, और जो एकमात्र एग्ज़ाम था जो ऑनलाइन हुआ था उत्तर प्रदेश के अंदर। और उसके बाद ये अकेला दूसरा एग्ज़ाम होगा, दूसरी बार उत्तर प्रदेश के अंदर ऑनलाइन होने जा रहा है। तो कुछ चीज़ें दिक्कत आ सकती हैं, लेकिन ये है जो है बहुत बड़ी चुनौती होगी सरकार के लिए भी, और लंबा एग्ज़ाम चलने वाला, एक महीने समथिंग इसकी तैयारी के लिए चाहिए होगा। अगर ये नव संभवतः नवंबर में स्टार्ट करा पाए तो तो ये एग्ज़ाम हो जाएगा, अदरवाइज़ ये मान के चलिए फिर ये लंबा जाएगा। और संभवतः इलेक्शन होने के बाद कोई भी गवर्नमेंट आएगी, जो भी गवर्नमेंट आएगी, देखिए मई आपका जो है संभवतः मई और जून से पहले कोई भी एग्ज़ाम नहीं कराने वाला है। अगर बहुत जल्दी कोई भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम कराएगी तो वो मई जून में हो पाएगा। यानी अभी आप ये बिल्कुल दिमाग से निकाल दीजिए कि अभी मई जून में होगा। अभी आप अपनी तैयारी इस तरह से कीजिए कि आपका अक्टूबर या नवंबर में एग्ज़ाम होने वाला है, क्योंकि ज़्यादा लंबा समय नहीं है, आपके पास एक से डेढ़ महीना है। तो आप बिल्कुल तैयारी में लग जाइए, तैयारी करते रहिए, ठीक है। और कोई भी आपसे ये कहे कि नवंबर में एग्ज़ाम होगा या दिसंबर में होगा, तो देखिए तो बिल्कुल डिस्ट्रैक्ट मत होइए। देखिए अगर टाइम आपको मिलेगा तो वो तो फ़ायदे का है ना, आपके लिए टाइम मिलेगा, आप ज़्यादा तैयारी कर पाएंगे। लेकिन अपनी तैयारी इस हिसाब से करिए कि आपके पास अब सिर्फ एक से डेढ़ महीने हैं। देखिए एक से डेढ़ महीने में आपको किस तरह से तैयारी करनी है, वही मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है कि आठ से आपको कम से कम सात आठ घंटे आपको अपना प्रैक्टिस करने में देने ही देने हैं, ठीक है। सात से आठ घंटे आपको पढ़ना है, बाकी आपको एक प्रैक्टिस सेट डेली करना है और उसको एक घंटे एनालिसिस करना है, यानी तीन घंटे इसमें देने हैं। यानी आप डेली अगर ग्यारह से बारह घंटे पढ़ रहे हैं तो ये सफिशियंट है, आप चयनित हो जाएंगे उत्तर प्रदेश दरोगा में, ठीक है। तो ये बहुत ही बड़ी, देखिए आप इसमें जी जान से लग जाइए, मैं ये नहीं कहूँगा क्योंकि देखिए कुछ ही समय का हो सकता है अगर डेढ़ महीने के बाद एग्ज़ाम हुआ तो ये ज़िंदगी के आपके डेढ़ महीने आपकी लाइफ को बदल सकते हैं। बहुत बड़ी वैकेंसी है, इससे बढ़िया मौका आपको कभी ज़िंदगी में शायद ही मिले। एक तो उत्तर प्रदेश में दरोगा की भर्ती शायद ही हर इंसान को ज़िंदगी में एक बार देने को मिलती है। अगर आपको मिल रही है तो ये आप सौभाग्यशाली हैं।
दूसरी बात, आपको इतनी बड़ी भर्ती का हिस्सा बन रहे हैं आप, जिसमें आपका चयन होने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। आप पिछली भर्तियों को अगर देखेंगे तो आप बात करेंगे, अगर हम 2016 की भर्ती की बात कर लें तो सिर्फ 3007 पद थे। अब आप सोचिए 3007 पद थे तो, और वहाँ आप कंपटीशन देखिए, यहाँ पर आप देख रहे हैं कितनी बड़ी भर्ती है, यानी 10,000 के समथिंग आपके पद है, तो आपके सिलेक्ट होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, तो बिल्कुल आप, मैं आपको बता रहा हूँ, आप बिल्कुल जी जान से लग जाइए, बिल्कुल कोई रिस्क नहीं लेना है, आपको पढ़ना है और पढ़ना है और सिर्फ पढ़ना है। ठीक है, डेढ़ दो महीने आप बिल्कुल दे दीजिए इसको डेडिकेशन के साथ। आपकी अगर देखिए आप बहुत लंबे समय से तैयारी कर रहे होंगे, मुझे उम्मीद है आपने सिलेबस अच्छे से कंप्लीट कर लिया होगा। अब सिर्फ आपको यही करना है कि डेली का एक प्रैक्टिस सेट, डेली का एक प्रैक्टिस सेट और उसको एक घंटे एनालिसिस, ये डेली आपको करना ही करना है। साथ ही साथ इसमें आपको जो भी कुछ नया क्वेश्चन मिल रहा है, एक कॉपी बनाइए, मैथ की, रीजनिंग की, जो भी है उसकी अलग-अलग एक सेपरेट कॉपी है। जो भी कुछ नया क्वेश्चन कहीं से भी मिलता है, आप ऑनलाइन पोर्टल से पढ़ रहे हैं, कहीं से भी पढ़ रहे हैं, उनको नोट करके रखिए। देखिए इस तरह से आप प्रैक्टिस सेट में से कुछ नया निकालेंगे तो इस तरह से एग्जाम के दौरान तक आपको जो है 50-60 क्वेश्चन, 100 क्वेश्चन आपके पास अवेलेबल हो जाएंगे, ताकि एग्जाम के दौरान आप उनको प्रैक्टिस करके जाएं और आपकी जो कमियां हैं वो दूर हो सकें। ठीक है, तो आप इन पर ज़रूर फोकस करिए, इस तरह से अपनी तैयारी करिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। उम्मीद है आप बहुत ही आसानी से इसका एग्ज़ाम निकाल लेंगे, क्योंकि देखिए, अ, दस, अ, जैसे कि इसमें इस बार जो वैकेंसी है बड़ी वैकेंसी है, अपॉर्चुनिटी आपके पास बड़ी है, वैकेंसी ज़्यादा है। ठीक है, साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगा अपने चैनल पर, अ, जो मैंने बहुत सारी वीडियोस बनाई हुई हैं मूल विधि से संबंधित ऑब्जेक्टिव वीडियो बनाई हुई, तो आप उनको एक बार ज़रूर देखिए, क्योंकि ऑब्जेक्टिव में क्या है, आप देखिए मूल विधि में बहुत ज़्यादा डीपली नहीं जाना है, आपको मैं पीडीएफ प्रोवाइड करा दूंगा। हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक दिया होगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर मैं जो है टेली जो आपका मूल विधि वगैरह है उसकी पीडीएफ दे दूंगा कि आपको कितना पढ़ना है, ज़्यादा नहीं पढ़ना उसमें, और ज़्यादा से ज़्यादा ऑब्जेक्टिव से अपनी प्रैक्टिस करनी है। 5 से 6 क्वेश्चन आपके मूल विधि में आने होंगे, बाकी जो भी कुछ इंपॉर्टेंट होगा तो उससे संबंधित वीडियोस मैं अपने चैनल पर बना दूंगा। एक सबसे बड़ी बात, इस बार आप देख रहे हैं उत्तर प्रदेश में पैट का एग्ज़ाम आपने दिया होगा तो आपने ग्राफ वाले क्वेश्चन देखे होंगे, तो ग्राफ के क्वेश्चन 4 आए थे, 2 सारणी के थे और 2 ग्राफ के। तो इस पर भी अपना फोकस करिए कि आपको ग्राफ के पेपर ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का करने, क्योंकि मुझे जहाँ तक लगता है इस बार जो है दरोगा में कम से कम 4 से 5 ग्राफ के क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे बहुत ज़्यादा, क्योंकि आज के ट्रेंड के हिसाब से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो ग्राफ बेस्ड है। ठीक है, क्योंकि उसमें 5 क्वेश्चंस एक साथ आते हैं, अगर ग्राफ जिसको समझ में नहीं आया वो 5 के 5 छोड़ के आता है और जिसको आ गया वो आसानी से पूरे 5 क्वेश्चन करता है। तो ये बहुत ही ज़्यादा है। साथ ही साथ कुछ रीजनिंग के क्वेश्चन हैं, तो आगे मैं अपने चैनल पर इससे संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक होंगे, जो क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनसे संबंधित वीडियोस बनाता रहूँगा। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आने वाली कोई भी वीडियोस हमारी होगी जो कि UPSI दरोगा भर्ती से संबंधित होगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा और आप उसको ज़रूर देख पाएंगे। तो तब तक दोस्तों ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें लाइक करके और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और तब तक के लिए चैनल पर बने रहिए। तब तक के लिए दोस्तों थैंक यू, जय हिंद।